नमस्कार दोपहर समाचार में आपका स्वागत है। भीषण चक्रवाती तूफान बिपरजॉय आज शाम गुजरात के कच्छ जिले के जखाऊ बंदरगाह को पार करेगा। मौसम विभाग ने सौराष्ट्र और कच्छ जिलों के लिए चेतावनी जारी की। जी ट्वेंटी कृषि मंत्रियों की बैठक हैदराबाद में शुरू। महिला ट्वेंटी शिखर सम्मेलन चेन्नई के निकट महाबलीपुरम में शुरू। दिल्ली पुलिस ने यौन उत्पीड़न मामले में भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया और इंडोनेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में किदाम्बी श्रीकांत और एच एस प्रणॉय पुरुष सिंगल्स क्वार्टर फाइनल में पहुंचे। दोपहर समाचार के साथ मैं मुकेश कुमार। भीषण चक्रवाती तूफान बिपरजॉय के आज शाम गुजरात में कच्छ जिले के जखाऊ बंदरगाह के पास टकराने की आशंका है। मौसम विभाग के अनुसार बिपरजॉय चक्रवात के गुजरात के जखाऊ बंदरगाह के पास मांडवी और पाकिस्तान के कराची तटों को 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पार करने की संभावना है। मौसम विभाग ने सौराष्ट्र और कच्छ जिलों के तटवर्ती क्षेत्रों के लिए चेतावनी जारी की है। विभाग के क्षेत्रीय निदेशक एम एस मोहंती ने आकाशवाणी को बताया कि भीषण चक्रवात बिपरजॉय इस समय जखाऊ बंदरगाह से 200 किलोमीटर दूर है।
अभी वो क्रॉस करने का संभावना है आज और उस क्रॉस करने का टाइम में wind speed mostly 115 to 125 kilometre per hour gusting to 140 kilometre per hour. Midnight का बाद विंड स्पीड थोड़ा कम होने का संभावना है। इसके कारण से हेवी रेनफॉल रहेगा कच्छ में, द्वारका में, पोरबंदर सॉरी जामनगर में भी।
राज्य सरकार ने इस संभावित आपदा से निपटने के लिए वायुसेना, नौसेना, तटरक्षक बल और सेना की सहायता के लिए समन्वय किया है और आपदा प्रबंधन की तैयारियों पर भी बल दिया है। एहतियात के तौर पर चक्रवात की आशंका वाले जिलों से चौहत्तर हजार लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है। राज्य सरकार ने चक्रवात के संभावित खतरों से निपटने के लिए राष्ट्रीय आपदा मोचन बल और राज्य आपदा मोचन बल की चौंतीस टीम तैनात की है। मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने कल उच्च स्तरीय बैठक में चक्रवात से प्रभावित होने वाले क्षेत्रों में स्थिति की समीक्षा की। बिपरजॉय के प्रभाव से गुजरात में अनेक जगहों पर भारी वर्षा की आशंका है। पिछले 24 घंटे में राज्य के 115 विकासखंडों में वर्षा हुई है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि तेज वर्षा और चक्रवात से होने वाली क्षति को रोकने के लिए प्रशासन एहतियाती उपाय कर रहा है।
कच्छ में बारिश और तेज हवाएं चलने की खबर है। भुज में 15 मिलीमीटर, रापर में 13 मिलीमीटर, अंजार और भचाऊ में 9 मिलीमीटर, लखपत और गांधीधाम में 5 मिलीमीटर, मुंद्रा में 4 मिलीमीटर बारिश हुई। भारी बारिश और चक्रवात से होने वाली क्षति को रोकने के लिए एहतियाती उपाय के रूप में भुज के कलेक्टर द्वारा कच्छ जिले की एसटी बसों के आंतरिक परिवहन को रोकने के लिए एक अधिसूचना जारी की गई है। लखपत, नखत्राणा, मांडवी और अबडासा में एसटी बसों की सेवा बंद रहेगी। प्रभावित जिलों में 4000 से अधिक होर्डिंग्स हटाए गए हैं। केंद्रीय संचार मंत्री देवू सिंह चौहान ने जामनगर में स्थिति की समीक्षा की और चक्रवात की स्थिति के लिए अधिकारियों के साथ बैठक की। केंद्रीय रेल राज्य मंत्री दर्शनाबेन जरदोश ने पोरबंदर जिले के माधवपुर के घेड़ गांव का दौरा किया और लोगों से चक्रवात के असर से सतर्क रहने की अपील की। केंद्रीय पशुपालन मंत्री परसोत्तम रूपाला दो दिन के लिए देवभूमि द्वारका जिले के दौरे पर है। मंत्री श्री रूपाला ने द्वारका के मुक्तानंद आश्रम में भोजन के पैकेट तैयार करने का निरीक्षण किया। भरत देवमणि, आकाशवाणी समाचार, अहमदाबाद।
राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एनडीआरएफ के महानिदेशक अतुल करवाल ने आज नई दिल्ली में मौजूदा स्थिति पर नवीनतम जानकारी दी। उन्होंने कहा कि तटीय क्षेत्रों और निचले इलाकों में रहने वाले लगभग एक लाख लोगों को आज सवेरे सफलतापूर्वक सुरक्षित निकाल लिया गया। महानिदेशक ने बताया कि आपातकालीन व्यवस्था और राहत प्रयासों में सहायता के लिए कुल 18 एनडीआरएफ टीमों को गुजरात में तैनात किया गया है।
हमने और तैयारियां ये की हैं कि कुछ रिजर्व टीम्स एनडीआरएफ की हमारे पास पंद्रह और जगह पे उपलब्ध हैं जिनको हम एयरलिफ्ट करके भेज सकते हैं। हमारे जो अफसर्स हैं, डीआईजी ऑप्स हैं, कंसर्न कमांडेंट हैं बटालियन के, जो छह बटालियन जो गुजरात का ईओआर एरिया ऑफ रिस्पांसिबिलिटी देखती है, उनको वहीं भेजा हुआ है कच्छ में, राजकोट में। तो मुझे लगता है कि तमाम सरकारी एजेंसीज की पूरी तैयारी है इससे निपटने के लिए और अब आशा है कि लॉस ऑफ लाइफ और प्रॉपर्टी हम मिनिमाइज कर पाएंगे।
गुजरात के राहत आयुक्त आलोक पांडे ने बताया कि पिछले कुछ घंटों में चक्रवात की रफ्तार में कमी आई है। मौसम विभाग के अनुसार तूफान की गति धीमी हो गई है और आज रात इसके तट से टकराने की आशंका है। प्रशासन एहतियात के तौर पर पूरी तैयारी कर रहा है। राहत आयुक्त ने कहा कि राज्य सरकार ने अब तक आठ जिलों में चौरानवे हजार से अधिक नागरिकों को सुरक्षित स्थानों पर भेजा है। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने आज चक्रवात बिपरजॉय की ताजा स्थिति की जानकारी देने वाले विभिन्न संवाददाताओं, कैमरामैन और मीडिया संगठनों के अन्य कर्मियों, विशेषकर निजी टीवी चैनलों के लोगों की सुरक्षा को लेकर गंभीर चिंता व्यक्त की है। मंत्रालय ने चक्रवात की ग्राउंड रिपोर्टिंग के लिए सभी चैनलों के तैनात कर्मियों के लिए एक परामर्श जारी किया है। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने चक्रवात से प्रभावित होने वाले क्षेत्रों में तैनात कर्मियों के मामले में कड़े एहतियात बरतने का परामर्श मीडिया संगठनों को दिया है। ये समाचार हमारी website news on AIR dot com slash Hindi और हमारे mobile app news on AIR पर भी उपलब्ध हैं। दोपहर समाचार में आपका फिर स्वागत है। जी ट्वेंटी कृषि मंत्रियों की बैठक आज हैदराबाद में शुरू हुई। कृषि और किसान कल्याण राज्य मंत्री कैलाश चौधरी ने इस अवसर पर भारत की कृषि तकनीक को दिखाने वाली प्रदर्शनी का औपचारिक उद्घाटन किया। श्री चौधरी ने कहा कि उभरती आधुनिक प्रौद्योगिकी किसानों के लिए बहुत सहायक सिद्ध होगी। इस तीन दिवसीय बैठक में सतत कृषि, महिला कृषि, विश्व खाद्य और पोषण सुरक्षा जैसे विभिन्न मुद्दों पर चर्चा होगी। इस बैठक से अलग कई कार्यक्रम भी आयोजित होंगे।
भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के अंतर्गत महिला ट्वेंटी कार्य समूह की तीसरी और अंतिम बैठक आज चेन्नई के निकट महाबलीपुरम में शुरू हुई। पहला सत्र सतत विकास लक्ष्यों, महिलाओं के स्वास्थ्य को लेकर भेदभाव, स्त्री पुरुष समानता, सामाजिक और आर्थिक विकास प्राप्त करने के उपायों पर केंद्रित था। बैठक में संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के प्रतिनिधि एंड्रिया वॉजनर ने कहा कि मातृ मृत्यु को रोकने की आवश्यकता है। अर्जेंटीना की डॉक्टर माबेल बियांका ने कहा कि महिलाओं के स्वास्थ्य को महत्व देने के साथ लैंगिक सशक्तिकरण को इसमें शामिल किया जाना चाहिए। दिल्ली पुलिस ने कुछ महिला पहलवानों द्वारा कथित यौन उत्पीड़न मामले में चार्जशीट दायर की है। मीडिया से बातचीत में दिल्ली पुलिस की जनसंपर्क अधिकारी सुमन नालवा ने बताया कि धारा तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन डी और तीन सौ चौवन ए के अंतर्गत कुश्ती महासंघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के विरुद्ध चार्जशीट दायर की गई है। उन्होंने कहा कि पॉक्सो मामले में पुलिस ने कथित पीड़िता के पिता और पीड़िता के बयान के आधार पर मामला निरस्त करने की अनुशंसा की है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज गलवान घाटी में देश की रक्षा करते हुए प्राणों की आहुति देने वाले वीर जवानों को श्रद्धांजलि दी। ट्वीट संदेश में श्री सिंह ने कहा कि इन सैनिकों की वीरता और बलिदान आने वाली पीढ़ियों को प्रेरित करता रहेगा। जून 2020 में अभूतपूर्व चीनी आक्रमण का सामना करते हुए 20 से अधिक भारतीय सैनिकों ने देश की भूमि की रक्षा करते हुए प्राणों की आहुति दी थी। लेफ्टिनेंट जनरल राजीव घई ने सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण कश्मीर स्थित चिनार कोर की कमान संभाल ली है। कमान संभालने के बाद उन्होंने श्रीनगर के बादामी बाग छावनी में चिनार कोर मेमोरियल पर श्रद्धांजलि अर्पित की। इस अवसर पर उन्होंने सैनिकों का आह्वान किया कि अडिग समर्पण और दृढ़ता के साथ वे अपना काम करते रहें। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने आज गोवा विधानसभा को संबोधित किया। ये कार्यक्रम वर्ष दो तक विकसित भारत के लिए निर्वाचित प्रतिनिधियों की भूमिका पर आधारित था। गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने श्री बिरला को नए संसद भवन के उद्घाटन के लिए बधाई दी। श्री बिरला ने राज्य की प्राकृतिक सुंदरता और विविधता की सराहना की। उन्होंने विश्वास व्यक्त किया कि सामूहिक प्रयासों से भारत सभी चुनौतियों से सफलतापूर्वक निपट लेगा। राजस्थान में इस वर्ष के अंत में होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा के लिए निर्वाचन आयोग का दल आज से दो दिन के दौरे पर जयपुर में है। आयोग का दल आज जयपुर में प्रदेश के सभी जिलाधिकारियों और पुलिस अधीक्षकों के साथ बैठक कर रहा है। केंद्र में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन सरकार के नौ वर्ष पूरे होने पर आकाशवाणी समाचार सरकार की विभिन्न पहल पर श्रृंखला प्रसारित कर रहा है। इसके अंतर्गत आज हम बहुउद्देशीय और बहुविध मंच प्रगति की चर्चा कर रहे हैं। प्रगति एक एकीकृत और संवादात्मक मंच है। एक रिपोर्ट।
आम आदमी की समस्याओं का निराकरण करना, महत्वपूर्ण कार्यक्रम तथा केंद्र एवं राज्य सरकारों की परियोजनाओं की देखरेख के उद्देश्य से प्रगति को बनाया गया है। यह प्लेटफॉर्म शुरू किया गया तब से प्रधानमंत्री हमेशा खुद इसकी देखरेख कर रहे हैं।
आज भारत आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण के लिए ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट करने के लिए प्रतिबद्ध है तो वहीं आज का भारत हर वो कदम भी उठा रहा है जिससे प्रोजेक्ट्स में देरी न हो, रुकावटें न आए, कम समय पर पूरा हो।
प्रधानमंत्री ने अब तक प्रगति प्लेटफॉर्म की 40 से ज्यादा बैठकों की अध्यक्षता की है। पिछले बैठक में नौ महत्वपूर्ण पायाभूत सुविधा परियोजनाओं की प्रगति का जायजा लिया गया। तेरह राज्यों से जुड़े इन प्रकल्पों का कुल मूल्य इकतालीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए से ज्यादा है। प्रधानमंत्री ने इस बैठक में मिशन अमृत सरोवर की भी समीक्षा की। अब तक प्रगति प्लेटफॉर्म की बैठकों में लगभग 16 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा लागत वाले 300 से ज्यादा पायाभूत सुविधा परियोजनाओं की समीक्षा की गई है। जीवन भावसार, आकाशवाणी समाचार, औरंगाबाद।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस महीने की 18 तारीख को मन की बात कार्यक्रम के अंतर्गत देशवासियों से अपने विचार साझा करेंगे। यह इस कार्यक्रम की 102वीं कड़ी होगी। एक ट्वीट के जरिए प्रधानमंत्री ने अपने इस कार्यक्रम के लिए देशवासियों से सुझाव मांगे हैं।
माननीय प्रधानमंत्री अपने मन की बात इस बार साझा करेंगे 18 जून सुबह 11 बजे। आप भी माननीय प्रधानमंत्री के मन की बात का हिस्सा बन सकते हैं। इसके लिए आप अपने सुझाव 16 जून तक toll free number one eight double zero double one seven eight double zero पर रिकॉर्ड कर सकते हैं या फिर वन नाइन डबल टू पर भी कॉल कर सकते हैं। नमो ऐप या माई गव के ओपन फोरम में पोस्ट कर सकते हैं। तो याद रखें, रविवार 18 जून सुबह 11 बजे मन की बात।
यही तो मन की बात है जन जन से नाता होना।
उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ शनिवार को नई दिल्ली में चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार प्रदान करेंगे। जल शक्ति मंत्रालय ने चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के लिए कुल इकतालीस विजेताओं की घोषणा की है। प्रत्येक पुरस्कार विजेता को प्रशस्ति पत्र और एक ट्रॉफी से सम्मानित किया जाएगा। ये पुरस्कार सरकार की जल समृद्ध भारत की परिकल्पना साकार करने के लिए विभिन्न व्यक्तियों और संगठनों के अच्छे कार्यों और प्रयासों को प्रोत्साहित करने के लिए दिए जाते हैं। ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताजा समाचार जानने के लिए आप हमारे Twitter handle at A I R news Hindi को फॉलो कर सकते हैं। ये आकाशवाणी है। भारत के किदाम्बी श्रीकांत और एच एस प्रणॉय जकार्ता में इंडोनेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट के पुरुष सिंगल्स के क्वार्टर फाइनल में पहुँच गए हैं। आज दूसरे दौर के मुकाबले में श्रीकांत ने अपने ही देश के लक्ष्य सेन को सीधे सेट में हराया, जबकि एच एस प्रणॉय ने हांगकांग के एंगस एनजी केलोंग को पराजित किया। महिला सिंगल्स में दो बार की ओलंपिक पदक विजेता पीवी सिंधु ताइवान की ताई जुयिंग से पराजित हो गईं। अन्य भारतीय खिलाड़ी प्रियांशु राजावत आज इंडोनेशिया के एंगस एएस से भिड़ेंगे।
ऑस्ट्रेलिया ने तीसरे दौर के ग्रुप ए स्पर्धा में कोलंबिया पर चार शून्य की जीत दर्ज की है। तीसरे दिन का खेल ऑस्ट्रेलिया और कोलंबिया के बीच ग्रुप ए की स्पर्धा से शुरू हुआ। पहला मैच ऑस्ट्रेलिया के निकोलस गैल्वर्ट और कोलंबिया की अल्फोंसो मैक्वीन के बीच खेला गया। भारत इस वर्ष पहली बार फ्रांस में एनएससी अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन महोत्सव एआईएएफ में भाग ले रहा है। सूचना और प्रसारण सचिव अपूर्व चंद्रा के नेतृत्व में एनिमेशन उद्योग की प्रतिष्ठित हस्तियों के साथ एक भारतीय प्रतिनिधिमंडल एआईएएफ में वैश्विक दर्शकों के लिए एनिमेशन और वीएफएक्स सामग्री बनाने में भारत की क्षमता का प्रदर्शन कर रहा है। दुबई में भारतीय महावाणिज्य दूतावास स्काईलाइन यूनिवर्सिटी और खेल परिषद शारजाह के सहयोग से 18 जून 2023 को नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाएगा। इस वर्ष का योग दिवस वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग विषय पर विशाल भागीदारी के साथ मनाया जा रहा है। नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर दुबई और उत्तरी अमीरात में भारत के महावाणिज्य दूत डॉक्टर अमन पुरी मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होंगे। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। भीषण चक्रवाती तूफान बिपरजॉय आज शाम गुजरात के कच्छ जिले में जखाऊ बंदरगाह को पार करेगा। मौसम विभाग ने सौराष्ट्र और कच्छ जिलों के लिए चेतावनी जारी की। जी ट्वेंटी कृषि मंत्रियों की बैठक हैदराबाद में शुरू हो गई है। महिला ट्वेंटी शिखर सम्मेलन चेन्नई के निकट महाबलीपुरम में शुरू हुआ। दिल्ली पुलिस ने यौन उत्पीड़न मामले में भारतीय कुश्ती महासंघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया। और इंडोनेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में किदाम्बी श्रीकांत और एच एस प्रणॉय पुरुष सिंगल्स क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए हैं। इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।